Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter Everyday. तो डियर फ्रेंड, आज हम बात करेंगे एरिक्सन के मनोसामाजिक सिद्धांत की, Erikson's theory of psycho social development. ये आपको बीएड में हेल्प करेगा, टेट, सीटेट, सुपर टेट, जितने भी आपके टीचिंग एग्जाम्स होंगे वहां तक आपको इस क्लास से हेल्प मिलने वाली है। और एक एक स्टेज को बहुत ही आसान भाषा में समझने का प्रयास करेंगे। अगर आप किसी भी बुक से एरिक्सन की थ्योरी पढ़ते हैं तो आपको इतनी जल्दी समझ में नहीं आएगा। मैंने बहुत ही आसान भाषा में इसको तैयार किया है ताकि आप लोग इजी टू इजी से इजी लैंग्वेज में समझ पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं और समझते हैं कि एरिक्सन का जो मनो मनोसामाजिक सिद्धांत है ये किस तरीके से एक्सप्लेन करता है। देखिए, चलिए, तो एरिक्सन का मनोसामाजिक सिद्धांत किस तरीके से हमारी लाइफ को एक्सप्लेन करता है, देखिए। सबसे पहले यह सिद्धांत इरिक एरिक्सन द्वारा प्रतिपादित किया गया है। एरिक्सन का पूरा नाम क्या है? इरिक एरिक्सन, ठीक है। यह सिद्धांत इरिक एरिक्सन के द्वारा प्रतिपादित किया गया है और इनका मुख्य उद्देश्य बच्चों, किशोरों में व्यक्तिगत पहचान यानी कि पर्सनल आइडेंटिटी कैसे होती है उस पर था। जो एरिक एरिक्सन है, इनका मुख्य उद्देश्य किस पर था कि बच्चों में और किशोरों में या आदि में व्यक्तिगत जो पहचान है, जो पर्सनल आइडेंटिटी है, वो कैसे होती है। इनके अनुसार पूरा जीवन आठ विभिन्न अवस्थाओं से होकर के गुजरता है। एरिक एरिक्सन कहते हैं कि हमारा पूरा जीवन जन्म से लेकर के मृत्यु तक सिर्फ एट स्टेजेस से होकर के गुजरता है। एरिक्सन के इस सिद्धांत को कुछ मनोवैज्ञानिकों के द्वारा जीवन अवधि सिद्धांत, जीवन अवधि विकास सिद्धांत, लाइफ स्पैन डेवलपमेंट थ्योरी भी कहा गया है। एरिक्सन के इस सिद्धांत से छात्रों के सांवेगिक स्वास्थ्य यानी कि इमोशनल हेल्थ पर अधिक बल दिया गया है। एरिक्सन के अनुसार प्रत्येक अवस्था के धनात्मक यानी कि पॉजिटिव और निगेटिव दोनों ही पक्ष होते हैं। चाहे हमारी कोई भी स्टेज हो, चाहे हम शैशवावस्था में हो, बाल्यावस्था में हो, किशोरावस्था में हो, हर स्टेज में आकर के उसके कुछ पॉजिटिव और कुछ निगेटिव दोनों ही पक्ष होते हैं। तो पूरी तरीके से समझने का प्रयास करेंगे। इन सभी अवस्थाओं का वर्णन इस प्रकार है। पहली अवस्था है विश्वास बनाम अविश्वास। देखिए, एरिक्सन के सिद्धांत की यह पहली अवस्था है जिसकी अवधि जीरो से एक या डेढ़ साल की होती है। कहीं कहीं पे आपको एक, एक साल मिलेगा, कहीं पे डेढ़ साल मिल जाएगा। तो जीरो से एक या डेढ़ साल की होती है। अब इसमें होता क्या है कि जिन बच्चों को माता-पिता से प्यार आदि मिलता है उनमें विश्वास की भावना विकसित हो जाती है।
दूसरी तरफ जिन बच्चों को माता-पिता का प्यार आदि नहीं मिलता तो वह रोना रोना बिलखना शुरू कर देते हैं, रोते बिलखते चिल्लाते हैं। इस क्रिया से बच्चों में अविश्वास विकसित हो जाता है, जिससे उसे दूसरों के बारे में शक तथा दूसरों से अनावश्यक डर भी उत्पन्न हो जाता है। जैसे यहाँ पे बात ये कही जा रही है कि जिन बच्चों को अपने माता-पिता या जो भी अन्य देखरेख करने वाले व्यक्ति हैं उस बच्चे के, तो उनसे अगर उचित स्नेह प्यार मिलता है तो उनमें दूसरों के प्रति एक विश्वास, ट्रस्ट की भावना विकसित हो जाती है। और वहीं दूसरी तरफ जिन बच्चों को माता-पिता या जो भी अन्य देखरेख करने वाले हैं उनके द्वारा बच्चों को अगर रोते बिलखते छोड़ दिया जाता है, मान लीजिए बच्चा रो रहा है, आपकी तरफ देख रहा है, आप उसको गोद में नहीं ले रहे हो, आप उसको दूध नहीं पिला रहे हो, है ना, तो बच्चे के अंदर आपके प्रति अविश्वास की भावना उत्पन्न हो जाएगी हो जाएगी। वह किस पर विश्वास करेगा कि कौन मुझे दूध पिलाएगा, कौन जो है कि मुझे जो है गोद लेगा। इससे बालक के अंदर एक अनावश्यक सा डर भी उत्पन्न हो जाता है। वो किस पर विश्वास करेगा, है ना। यहाँ भाई छोटा बच्चा है, जीरो से एक या डेढ़ साल का बच्चा है, अगर माँ बाप उसे, वो रो रहा है, उसे गोद ले लेते हैं, दूध पिला देते हैं, प्यार करते हैं, तो बच्चे के अंदर विश्वास आ जाता है। अगर वहीं पर बच्चे को रोता बिलखता छोड़ दिया जाता है तो बच्चे के अंदर एक नफरत की भावना, अविश्वास की भावना, अनावश्यक डर उत्पन्न हो जाता है। ठीक है, I hope कि ये वाला स्टेज आपकी समझ में आ गई होगी, विश्वास बनाम अविश्वास की बात हो गई। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं दूसरी, स्वायत्तता बनाम लज्जा तथा शक, जिसको हम autonomy vs shame and doubt भी कहते हैं। देखिए यह दूसरी अवस्था है जिसकी अवधि एक से या डेढ़ से तीन साल की होती है। ठीक है, स्वायत्तता का अर्थ है स्वतंत्रता या स्वयं। अब यहां पे बच्चा आपका एक से तीन साल की तरफ बढ़ रहा है, बच्चे की उम्र को भी ध्यान रखिए। सेकंड स्टेज में बच्चा आपका एक से तीन साल का हो रहा है। अब यहां बच्चा, जस्ट वन प्लीज, अब यहां बच्चा स्वतंत्रता चाहता है, अपने काम जैसे खाना खाना हो गया, कपड़े पहनना हो गया, अपने दैनिक कार्य जैसे वॉशरूम वगैरह जाना हो गया, यहाँ पे वो खुद करना चाहता है। वे अब दूसरों पर निर्भर रहना नहीं चाहते हैं। इस पॉइंट पर माता-पिता को बच्चों को स्वतंत्र रूप से काम करने के लिए क्या करना चाहिए, प्रोत्साहित करना चाहिए कि ठीक है बेटा, अब आप अपने आप काम कर सकते हो, है ना। और अगर वहीं पर बच्चा अपने आप काम करना चाह रहा है और जो कुछ सख्त माता-पिता होते हैं या वैसे माता-पिता जो अक्सर बच्चों को साधारण काम करने पर भी धमक देते हैं, डांटते हैं, पीटते हैं, बच्चों पर चिल्लाते ही रहते हैं। कुछ ऐसे पेरेंट्स होते हैं, देखता हूं मैं भी, कि जो है बिना मतलब बच्चों पर चिल्लाते रहते हैं, अगर खाना भी खाना है तो उसको मार पीट के खाना खिला रहे हैं। तो ऐसे बच्चों को अपनी क्षमता पर शक होने लगता है, वे अपने ही अंदर से लज्जा, शर्म या शक का अनुभव करते हैं। तो पेरेंट्स को चाहिए कि बच्चे को यहाँ पे थोड़ी फ्रीडम दें, स्वतंत्रता दें, और कोई भी अगर गलती है छोटी मोटी तो बच्चे को प्यार से समझा देना चाहिए, बच्चे पर हर समय चिल्लाना नहीं चाहिए, है ना। तो बच्चा क्या होगा कि अगर खुद काम करेगा तो उसके अंदर एक आत्मविश्वास की भावना पैदा होगी और वो काम अच्छे तरीके से कर सकता है। यही हो गया हमारा यहाँ पे स्वतंत्रता, ठीक है। काम अपने आप कर रहा है, आप बच्चा स्वतंत्रता चाहता है। अगर आप उसे डांटते पीटते हैं तो बच्चे के अंदर एक लज्जा आती है, शर्म आती है, उससे अपने आप पर शक होता है। थर्ड वन स्टेज कहती है पहल बनाम दोष, इनिशिएटिव वीएस गिल्ट। यहाँ बच्चा 3 से 5 या 6 वर्ष की तरफ बढ़ रहा है। देखिए, जब बच्चे में समझने की क्षमता का थोड़ा विकास हो जाता है, बच्चा अब यहाँ पे भाई 3 से 6 वर्ष की तरफ बढ़ रहा है तो बच्चा थोड़ा-थोड़ा समझदार हो रहा है, उनमें जिज्ञासा, क्यूरियोसिटी बढ़ जाती है, चीज़ों को जानना चाहता है, ये कैसे हुआ, वो कैसे हुआ, है ना। अब वे अपने इर्द गिर्द के वातावरण में अन्वेषण, एक्सप्लोरेशन करना प्रारंभ कर देते हैं। बच्चे को कोई खिलौना दे दो, पहले बच्चा उसे खेले खेलेगा, फिर अगर उसके मन में आ गया तो वो उसे खोल के देखेगा कि ये पहिया इसमें कैसे लगा है, हैंडल कैसे घूमता है, चलती कैसे है छोटी गाड़ी। अगर उसे कोई खिलौना दे दो, उसे खोल के देखेगा, फिर उसे जोड़ने का प्रयास करेगा, है ना। इसे पहल की संज्ञा दी जाती है। माता-पिता को चाहिए कि वे इनके इस प्रयास की सराहना करें कि चलो बच्चा कुछ जानना चाह रहा है। दूसरी तरफ अगर माता-पिता बच्चे की इस पहल की आलोचना करते हैं या उन्हें दंडित करते हैं, तुमने एक खिलौना क्यों खोल दिया, तुम इसे खराब कर दोगे, तुम इसे तोड़ दोगे, है ना, तो इससे बच्चों में दोष भाव, गिल्ट फीलिंग उत्पन्न हो जाती है। तो बच्चा अब यहाँ भाई बच्चा थोड़ा समझदार है, वो 3 से 6 वर्ष की तरफ बढ़ रहा है, तो उसे क्या करना चाहिए कि जो वो कर रहा है वहाँ पे उसकी सराहना करनी चाहिए, है ना। और यहाँ पे बच्चे को दंडित नहीं करना है, डांटना नहीं है। अगर आप दंडित कर देते हैं, डांटते हैं, तो उसके अंदर दोष भाव, गिल्ट फीलिंग हो जाती है। चलिए 3 स्टेजेस पार हो गई। फोर्थ वन स्टेज क्या कहती है देखिए, परिश्रम बनाम हीनता, इंडस्ट्री वीएस इंफीरियरिटी की बात हो रही है। यह एरिक्सन की चौथी अवस्था है जिसकी अवधि 6 से 12 साल तक की होती है। यहाँ पे भाई बच्चा जो है बाल्यावस्था में आ गया है, शैशवावस्था से निकल कर बाल्यावस्था में है, 6 से 12 वर्ष तक की उम्र है, 12 से आगे बढ़ेगा तो किशोरावस्था में जाएगा। इस अवधि को उत्तर बाल्यावस्था भी कहा जाता है। इस आयु में बच्चा माँ बाप का हर काम करने की कोशिश करता है, थोड़ा बड़ा हो रहा है, 6 से 12 साल की तरफ बढ़ रहा है, तो वो पेरेंट्स का हर काम करने की कोशिश करता है, इसे परिश्रम कहते हैं।
दूसरी तरफ अगर आपने बच्चे को कोई काम दिया कि बेटा ये काम करो या करवा लाओ, है ना, और उस बच्चे की काम करने की क्षमता कम है, वो उसको नहीं कर पा रहा है, तो वह काम को नहीं कर पाएगा, इसलिए उसमें हीनता आनी शुरू हो जाती है कि यार मैं ये काम नहीं कर सकता, मुझसे नहीं हो रहा है। ठीक है, तो ये हो गया परिश्रम बनाम हीनता। अगर बच्चा, देखिए बच्चा करना चाह रहा है, मेहनत कर रहा है, है ना, लेकिन अगर आप उसे कोई ऐसा काम दे देते हैं जो उसकी योग्यता से बाहर है, बच्चा नहीं कर सकता है, तो उसके अंदर एक हीनता की भावना आ जाती है, है ना। तो ये चीज़ है, ये हो गया हमारा परिश्रम बनाम हीनता की बात हो गई। अब हम बात करेंगे पहचान बनाम संभ्रांति। ये वो अवस्था है जब बालक 12 से 18 साल का हो रहा होता है। ठीक है, हर स्टेज में अपने आप को भी रख करके देखा करो तो चीज़ जल्दी समझ में आएगी। जब हम लोग 12 से 18 साल की तरफ, अ, के समय में थे तो हम लोगों के अंदर क्या फीलिंग्स आती थी, हम क्या करना चाहते थे, वो सब पुराना समय याद किया करो। एरिक्सन के सिद्धांत की यह पांचवी अवस्था है जिसकी अवधि 12 साल से 18 साल की होती है, किशोरावस्था है, है ना, यह किशोरावस्था है, एडोलेसेंस की अवस्था है। यह बच्चा पहचान बनाम संभ्रांति, यानी कि यहाँ पे बच्चा, बच्चा अपनी पहचान बनाना चाह रहा है। वो अगर दूसरे को देख रहा है कि एक व्यक्ति है जो बड़ी गाड़ी में चल करके आया है, लोग उसे नमस्ते कर रहे हैं, उसके लिए कुर्सी डाल दी, चार छह लोग उसके साथ बैठ गए, उसे लगता, अब वो व्यक्ति वहां पे बालक क्या सोचता है, 12 से 18 साल का बच्चा वहां पे क्या सोच रहा है, अरे यार काश मैं भी इसके जैसे एक दिन गाड़ी में आऊं, है ना, और गांव में लोग मेरा स्वागत करें, मेरे चार छह लोग मेरे आसपास बैठे हैं, है ना, गांव शहर या जो भी हो, तो इस प्रकार से वो अपने आप को ऐसा चाहता है, वो ऐसे अपनी पहचान बनाना चाहता है। इस अवस्था में किशोरों में यह जानने की प्राथमिकता बनी रहती है कि वे कौन हैं। बालक अपने आप को जानना चाहता है कि वे कौन हैं, वे किस लिए हैं और वे अपने जिंदगी में कहाँ जा रहे हैं। जाने का मतलब है किस स्टेज पे जा रहे हैं, क्या करना चाह रहे हैं, क्या करना है। इसे पहचान की संज्ञा दी गई है। बालक यहाँ पे अपनी खुद की पहचान बनाना चाह रहा है, लोग मुझे जाने पहचाने, मैं जहां भी जाऊं मेरा स्वागत करें, मेरा मान सम्मान करें। जब किशोर अपने भविष्य का रास्ता नहीं निश्चित कर पाते हैं, बच्चा यहाँ पे ये भी सोचता है, जब वो डीएम को देखता है, आईएएस आईपीएस को देखता है, वो देखता है वाह आईएएस होता है, बढ़िया गाड़ी में आता है, लाल बत्ती में आता है, चार छह गाड़ी उसके पीछे चलती हैं, है ना, मैं भी ऐसे ही बनूंगा, यही करूंगा वो अपने। लेकिन फिर उसे लगता है कि यार इसमें बड़ी मेहनत है, बहुत समय लगता है, है ना, बहुत मेहनत लगती है। अब वो यहाँ पे कंफ्यूज हो जाता है, है ना, उसके अंदर संभ्रांति आ जाती है कि यार ये तो मैं कर नहीं सकता, तो मैं कैसे, मेरा रुतबा होगा, मैं कैसे लाल गाड़ी में घूम पाऊंगा।
यहाँ पे अब वो संभ्रांति की स्थिति में आ जाता है। तो ये स्टेज इस प्रकार से बालक क्या होता है, कंफ्यूज हो जाता है। यही होती है पहचान बनाम संभ्रांति। पहले बालक चाहता है मेरी पहचान बने, और फिर जब वो अपने भविष्य का रास्ता नहीं तय कर पाता है, उसे लगता है कि मैं इस लेवल पे नहीं हूँ, मैं ये नहीं कर सकता, मुझसे नहीं होगा, तो वो कंफ्यूजन में आ जाता है कि मैं करूँ तो करूँ क्या, है ना। तो इस प्रकार से संभ्रांति आ जाती है बालक के अंदर, क्या हो जाता है, कंफ्यूज हो जाता है बालक। चलिए अब बात आती है घनिष्ठता बनाम अलगाव की। ये किस तरीके से, इंटीमेसी वीएस आइसोलेशन। यह अवस्था 20 से 30 वर्ष की होती है। यहाँ बालक 20 से 30 साल का बढ़ रहा होता है, जिसमें आप लोग भी हैं, है ना, आप लोग क्या मतलब हम भी हैं उसमें। इस अवस्था में व्यक्ति दूसरों के साथ एक धनात्मक संबंध, एक पॉजिटिव रिलेशन बनाना चाहता है। यहाँ पे बच्चे लोग जो है अपनी दोस्ती, व्यवहार, है ना, प्यार, मान सम्मान सब कुछ बनाने की कोशिश करते हैं। जब व्यक्ति में दूसरों के साथ घनिष्ठता का भाव विकसित होता है, जब व्यक्ति दूसरों के साथ घनिष्ठ व्यवहार बना लेता है, एक पॉजिटिव रिलेशन बना लेता है, तो वह अपने आप को दूसरों के लिए समर्पित कर देता है। जो लोग दूसरों के साथ इस ढंग की घनिष्ठता नहीं विकसित कर पाते, जो दूसरों से रिलेशन नहीं बना, बना सकते, बना पाते, वे सामाजिक रूप से अलग या सोशल आइसोलेटेड हो जाते हैं, जिसे अलगाव की संज्ञा दी गई है। यहाँ पे आपकी बात किसकी हो रही है, घनिष्ठता बनाम अलगाव की। घनिष्ठता यानी कि इस उम्र में व्यक्ति, हम आप क्या करते हैं, दूसरों के साथ रिलेशन बनाना चाहते हैं, दोस्ती करना चाहते हैं, पॉजिटिव रिलेशनशिप बनाना चाहते हैं, है ना, और फिर एक दूसरे के लिए समर्पित भी हो जाते हैं। लेकिन जो लोग ये घनिष्ठता नहीं बना पाते, एक दूसरे पर जो है एक दूसरे से क्लोज नहीं हो पाते हैं, वो अपने आप को अकेला महसूस करते हैं और उनके लिए जो अकेलापन है वो जिंदगी की एक काली संस्था के समान होता है। तो यहाँ पर हमें क्या होता है कि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा घनिष्ठता की तरफ बढ़ते हैं। तो यही हो गया घनिष्ठता बनाम अलगाव। अगर रिलेशन बन गया तो हमारी लाइफ अच्छी कट रही है, हम घनिष्ठ यानी क्लोज हो गए। लेकिन अगर हम उससे वंचित रह गए तो अलगाव आ गया हमारे अंदर, हम अकेले हो गए, समाज से वंचित हो गए। ठीक है, इसको अलगाव की संज्ञा दी गई है। सेकंड लास्ट स्टेप है आज का, जननात्मकता बनाम स्थिरता। देखिए आप किसी भी बुक में पढ़ लेना एरिक्सन का मनोसामाजिक सिद्धांत, इतनी आसान तरीके से समझ में नहीं आएगा। ये अपने दोस्तों तक कॉलेज ग्रुप में जरूर शेयर करना, ठीक है। बहुत टाइम लगा है इसको क्रिएट करने में, बनाने में, पूरा टाइप करने में। जननात्मकता बनाम स्थिरता, जनरलिटी वीएस स्टैग्नेशन की बात हो रही है। एरिक्सन के सिद्धांत की यह सातवीं अवस्था है जो 40 से 50 साल की आयु तक की होती है। ठीक है, जननात्मकता से तात्पर्य व्यक्ति द्वारा अगली पीढ़ी के लोगों के कल्याण और समाज के लिए जिसमें वो लोग रहेंगे उनको उन्नत बनाने की चिंता से होता है। भाई 40 से 50 साल है ना, 40 से 50 साल में जब व्यक्ति पहुंचता है तो उसके बच्चे भी होते हैं, तो वो चाहता है कि जो मेरे बच्चे हैं वो आगे आने वाली, आगे आने वाले समय में सक्षम हों, है ना, बढ़िया खुशहाल होकर के रहें, और जिस समाज में वो रहेंगे वो उसको उन्नत बनाना चाहता है, उनका कल्याण करना चाहता है, दूसरों का भला करने की सोचता है। इस उम्र में बाल जो व्यक्ति होता है वो दूसरों की भला करने का सोचता है, समाज का भला करने का सोचता है। लेकिन अगर उसके अंदर ये सो, इस सोच का डेवलपमेंट नहीं हो पाया तो उससे उसमें स्थिरता आ जाती है और उसे लगता है कि वे अपनी आने वाली पीढ़ी के लिए कुछ नहीं कर सके। ठीक है, तो ये पॉइंट कहता है किसका, जन्नात्मकता बनाम स्थिरता। पहले व्यक्ति सोचता है कि जो मेरे बच्चे हैं, भाई 40 से 50 साल का खुद हो गया है वो, है ना, तो उसके बच्चे भी बीस तीस, बीस पच्चीस, तीस, बीस पच्चीस साल के हो गए होंगे, तो वो चाहता है मेरे बच्चे आगे बढ़िया लाइफ जो है सुख समृद्धि शांति से रहें, है ना। लेकिन अगर वो दूसरों की भला करने का सोचता है, लेकिन अगर वो ऐसा नहीं कर पाता है तो उसके अंदर स्थिरता आ जाती है, है ना। अब बात करेंगे लास्ट स्टेज की, संपूर्णता बनाम निराशा। ये लास्ट स्टेप है। देखिए, संपूर्णता बनाम निराशा, यह अंतिम अवस्था है जिसमें लगभग 60 वर्ष या उससे ऊपर से प्रारंभ होकर के मृत्यु तक की अवधि सम्मिलित होती। जब तक मरता नहीं व्यक्ति तब तक इसी स्टेज में वो चलता है। अब सोचिए कि यहाँ पे प-, 50 से 60 साल का व्यक्ति हो गया है, 60 साल का, तो वो क्या सोचता होगा। इस उम्र में आदमी की अधिकतम इच्छाएं पूर्ण हो चुकी होती हैं। भाई यहाँ तक व्यक्ति अपनी जो इच्छा वो पूरी कर सकता था, जितनी उसकी क्षमता थी वो उसने पूरी कर ली। अब वह अपने भविष्य की बजाय अपने बीते हुए दिनों को याद करता है कि मैंने अपने जीवन में क्या-क्या खोया, क्या पाया, मैंने कहाँ-कहाँ क्या-क्या किया, लोगों के साथ अच्छा किया, बुरा किया, मैंने क्या किया, उसने अपने जीवन काल में कितनी सफलता हासिल की और उसे कितनी असफलता मिली, वो इन सब चीज़ों के बारे में सोचता है। अगर उसकी सफलताएं ज़्यादा हैं, वो अच्छे तरीके से सक्सेस हो गया है, तो उसे संपूर्णता कहते हैं। अब जैसे आप लोग हैं, हम लोग हैं, अगर हम लोगों ने में, अगर हम लोगों ने इस स्टेज में बढ़िया सफलता हासिल कर ली, बढ़िया पैसा कमाया खूब जो है ना, तो जब हम लोग उस स्टेज में पहुंचेंगे 50-60 साल में, तो हमारा जीवन थोड़ा खुशहाल रहेगा। हम सोचेंगे कि चलो हमने कुछ अच्छा किया, हमने मेहनत की थी, हमने पढ़ाई की थी, हमने एक अच्छा जीवन जिया। लेकिन सोचो कि अगर हम लोग कुछ ना करें तो वहाँ पहुँचने के बाद फिर हमारे अंदर क्या रहेगा, अपने आप के अंदर घुटन रहेगी कि यार हमने कुछ नहीं किया, हमने सारा जीवन फ़ोन चलाने में, बेड पे पड़े पड़े जो है रील्स देखने में, या दो-, दोस्तों से मस्ती मारी कि यार हम कुछ नहीं कर पाए। तो क्या होगा, निराश हो जाएंगे हम, है ना, अपने आप को कोसेंगे। और यदि वह जीवन में बहुत कुछ हासिल नहीं कर पाया तो आखिर समय उसे निराशा ही हाथ लगती है।
ठीक है, तो अगर यहाँ पे व्यक्ति ने सब कुछ जीवन में पा लिया है तो वो क्या करेगा, उसे संपूर्णता मिल गई, वो इंटीग्रिटी यानी कि उसे संपूर्णता मिल गई। और अगर उसे सब कुछ नहीं मिल पाया तो क्या होगा, उसके हाथ क्या लगी, निराशा लगी। प्यारे दोस्तों, इस क्लास को बनाने में, टाइप करने में बहुत टाइम लगा, मेहनत लगी है। अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक एक कमेंट कीजिएगा, अपने दोस्तों तक कॉलेज ग्रुप में जहाँ जहाँ हो सके शेयर कीजिए। जो मेरा दूसरा यूट्यूब चैनल है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, और ये जो पीडीएफ है ये भी टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा। और मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।